Hello everyone, welcome to the Formulator Institute. Myself Sachin Kumar and we are studying workshop. Today in workshop we are going to discuss a very important topic that is machining. चलिए शुरू करते हैं मशीनिंग के बारे में। मशीनिंग है क्या? मशीनिंग एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है। उस प्रोसेस के दौरान हम क्या करते हैं, एक ऑब्जेक्ट से मेटल को रिमूव करते हैं। तो मशीनिंग क्या हमारा मटेरियल रिमूविंग प्रोसेस है। इसको हम डिफाइन कर सकते हैं, it is the process in which material is removed from the workpiece in the form of chips with the help of cutting tool. इस डिफिनेशन के अनुसार हम ये समझ पा रहे हैं कि हमें मशीनिंग के दौरान एक कटिंग टूल की जरूरत होगी और ये जो कटिंग टूल है वो क्या करेगा, एक फोर्स लगाएगा एक वर्कपीस के ऊपर और वहां से क्या होगा, एक मेटल रिमूव होगा। और जो मेटल वो रिमूव हो रहा होगा, जो मेटल पार्टिकल्स रिमूव हो रहा होगा, उसी मेटल पार्टिकल्स को हम क्या बोलते हैं, उसी मेटल पार्टिकल्स क्या बोलते हैं, चिप बोलते हैं। तो मशीनिंग के दौरान हमारा जो डिस्कशन होगा वो इन्हीं चीज़ों के अराउंड होगा। तो मशीनिंग हम क्या करेंगे, एक मशीन टूल के बारे में पढ़ेंगे कि वो जो टूल लेंगे उस टूल का स्पेसिफिकेशन क्या होगा, उस टूल की स्ट्रेंथ क्या होगी, उस टूल का लाइफ क्या होगा। जब हम कट कर रहे होंगे तो जो जब कटिंग प्रोसेस होगा तो एक फोर्स तो हमारा वर्कपीस को वर्कपीस के ऊपर लग रहा होगा, साथ ही साथ एक फोर्स जो है वो हमारे टूल के ऊपर भी लग रहा होगा। उससे क्या होगा, हमारा टूल का लाइफ क्या होगा, कम होगा। और वो फैक्टर्स देखेंगे कि वो किन किन फैक्टर्स की वजह से हमारा टूल क्या होगा, उसका जो लाइफ है वो कम होगा। अगर हम बहुत फास्ट कटिंग करेंगे, वेलोसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे, तो जो हमारा टूल का जो लाइफ है वो उतना ही ज़्यादा कम हो जाएगा, उतना ही जल्दी हमारा क्या होगा, टूल, टूल हमारा ख़राब हो जाएगा। आप इस चीज़ को ऐसे समझ सकते हो कि जब आप एक पेंसिल से जब क्या करते हो, लिखते हो, तो क्या होता है, पेंसिल का जो पॉइंट होता है वो क्या होता है, लिखने के साथ साथ वो घिसता चला जाता है। उसके अंदर क्या होता है, इरोजन, इरोजन होती है, एब्रेशन होती है और घिसता चला जाता है, उसका पॉइंट क्या होता है, कम होता चला जाता है। सेम प्रोसेस क्या होगा, कटिंग में भी होगा। उसका जो एक कटिंग एज होगा, एक जो कटिंग एज होगा वो जितना ज़्यादा उसे हम कटिंग करते रहेंगे उसका एज क्या होगा, उतना शार्प नहीं होगा जितना वो शुरू में होगा, वो डिग्रेडेड करता जाएगा उसका एज। उस प्रकार क्या होगा, उसका लाइफ भी क्या होगा, कटिंग टूल का कम होगा। उसके अलावा एक डिस्कशन देखेंगे कि जो हमारे चिप्स निकल रहा है वो किस तरह से चिप्स निकलता है, कि वो कंटिन्यूअस चिप्स होता है कि वो कंटिन्यूअस चिप होता है। अगर कंटिन्यूअस चिप होता है किस मटेरियल में निकल रहा होता है, कि डक्टाइल मटेरियल है अगर हमारा, तो डक्टाइल मटेरियल जो चिप्स है वो कैसा निकलता है।
ठीक है, अगर ब्रिटल निकलेगा, टूट टूट कर निकलेगा। अगर डक्टाइल मटेरियल है, चिप्स कैसा निकलेगा, कंटिन्यूअस चिप्स निकलेगा। साथ ही साथ और क्या देखेंगे, के साथ ही साथ और भी ये भी देखेंगे कि जो हमारा मशीनिंग जो है वो क्या है, एक डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसेज में हमारा किया होता है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस कर रहे होते हैं। कि जैसे हमारा जो कटिंग होगा, जो कटिंग है हमारा, जो कटिंग टूल है, है ना, जो कटिंग टूल है वो क्या होगा, उसके अंदर या तो सिंगल कटिंग एज होगा या क्या हो सकता है, मल्टी कटिंग एज हो सकता है। इस आधार पे हमारा क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस हो रहे होंगे। जैसे कि टर्निंग है, शेपिंग है, बोरिंग है, प्लेनिंग है। हमारा जो सिंगल कटिंग टूल है उस दौरान क्या होता है, सिंगल कटिंग एज होता है। हमारा जो मल्टी कटिंग टूथ है उसमें क्या होगा, मल्टी कटिंग एज होगा। मल्टी कटिंग एज आप देख सकते हो, जैसे कि आप जो ग्राइंडिंग करते हो या आप जो मिलिंग मशीन करते हो, मिलिंग टूल होता है, उसमें क्या होता है, एक टूल के ऊपर बहुत सारे कटिंग एज होते हैं, बहुत सारे टूथ्स होते हैं। आप ड्रिलिंग देखते हो, ड्रिलिंग के ऊपर क्या होता है, उसके ऊपर एक, एक कटिंग एज होता है, तो एक मतलब उसके ऊपर दो कटिंग एज होते हैं। एक स्पाइरल क्या होता है, स्पाइरल पास में देखे होगे, है ना, मिलिंग, मिलिंग में देखे होगे कि जब आप देखे होगे जब छड़ वगैरह जो होता है, जो कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा होता है, तो छड़ वगैरह क्या होते हैं, कट करते हैं, है ना। तो उस दौरान क्या होता है, एक ऐसा टूल होता है, क्या होता है, एक ऐसा टूल होता है जिसके ऊपर क्या होता है, बहुत सारे तिस्स बने होते हैं। तो क्या हो गया, मल्टी कटिंग हो गया, है कि नहीं। ये क्या होता है, रोटेट करता है, ऐसे नीचे जो भी आएगा उसको क्या करेगा, ये कट करेगा। तो ये क्या हो गया हमारा, ये हमारा एग्जाम्पल हो गया मल्टी कटिंग का। तो इसी तरीके से क्या करेंगे हम, मशीनिंग में अलग-अलग जो ऑपरेशंस हो रहे होंगे उन सारे ऑपरेशंस में देखेंगे कि उस दौरान कौन-कौन सा टूल का इस्तेमाल हो रहा होगा, ठीक है। तो उन ऑपरेशंस पे जाने से पहले हम एक बार ये समझने की कोशिश करेंगे, जब हमारा कटिंग होता है तो उस दौरान कौन-कौन से मैकेनिज्म जो होते हैं वो फॉलो हो रहे होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले उस मैकेनिज्म के बारे में देखेंगे कि हमारे क्या है मैकेनिज्म, जो कटिंग हो रहा है तो कौन सा मैकेनिज्म हो रहा है, है ना। कोई भी, कोई भी चीज़, अगर कोई भी एक फिनोमिनन होता है उसके पीछे कुछ ना कुछ क्या होता है, एक लॉजिक होता है, एक साइंस होता है। तो उसी साइंस के हम लोग अभी स्टडी करेंगे। तो आपके सामने जो एक फिगर बना हुआ है वो क्या है, एक वर्कपीस है, एक वर्कपीस है जिसे क्या कर रहे हैं हम लोग, एक कटिंग टूल की मदद से उसे कट कर रहे हैं। तो इस प्रोसेस के दौरान क्या होता है कि ये जो एक कटिंग टूल है उसे क्या करते हैं, एक वर्कपीस के, एक, एक कटिंग टूल का जो है वो क्या करते हैं, एक वर्कपीस के ऊपर पूरा फोर्स लगाते हैं। जब उस वर्कपीस, जब वर्कपीस के ऊपर फोर्स लगाएँगे तो क्या होगा, वहां पे कंप्रेशन होगा।
वहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले एक कंप्रेशन होगा और उसके बाद जब कंप्रेशन के बाद और ज़्यादा फोर्स लगाएँगे तो क्या होगा, उस पॉइंट पर, उस स्पेस पर क्या होगा, वहाँ पे शियर फेलियर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, शियर फेलियर हो जाएगा, कटिंग हो जाएगा। अब कहोगे सर ये शियर क्या होता है, तो देखो जब भी हम कोई फोर्स लगाते हैं किसी के ऊपर तो वो दो तरीके से लगाते हैं, या तो इस सरफेस के ऊपर हम नॉर्मल फोर्स लगाएँगे या इस सरफेस के पैरेलल एक फोर्स लगाएँगे। जब इस सरफेस के परपेंडिकुलर फोर्स लगाते हैं उसे क्या बोलते हैं, या तो इसके ऊपर खींच रहे होंगे तो उसको क्या बोलेंगे, टेंशन। और जब इसके ऊपर कंप्रेस कर रहे होंगे उसको बोलेंगे कंप्रेशन। और इस सरफेस को सुपरफिशियली जब सरफेस के ऊपर फोर्स लगाएँगे तो उसे क्या बोल देते हैं, शियर फोर्स। ठीक है, आप शियर फोर्स ऐसे समझ सकते हो, जब आप चाकू से मान लिया कोई एक ऑब्जेक्ट को कट कर रहे होते हो, कट कर रहे होते हो तो आप फोर्स कहाँ लगा रहे होते हो, उस सरफेस के क्रॉस सेक्शन के ऊपर फोर्स लगा, क्रॉस सेक्शन के पैरेलल फोर्स लगा रहे होते हो, तो वहाँ पे आप क्या करते हो, आप शियर फोर्स लगाते हो। तो कटिंग के दौरान जो है हमेशा क्या लगता है, एक शियर फोर्स लगता है। ठीक है, सेम केस यहाँ भी हो जाएगा। जो हमारा ये टूल है, जो कटिंग टूल है, वो क्या करेगा, वो इस चीज को कट, कट करना चाहेगा। कट करने के सबसे पहले क्या करेगा, उसको प्रेस करेगा, उस सरफेस के ऊपर क्या लगेगा, एक कंप्रेशन फोर्स लगाएगा, और उसके बाद और फोर्स बढ़ाते हुए वो क्या करेगा, उस सरफेस के ऊपर एक शियर, एक क्या लगाएगा, एक शियर फेल्योर करेगा। जैसे ही शियर फेल्योर होगा, जैसे ही शियर फेल्योर होगा, क्या होगा, वहाँ से मटेरियल रिमूव होना स्टार्ट हो जाएगा। वहाँ से क्या होगा, मटेरियल हमारा रिमूव होना स्टार्ट होगा। और क्या करेगा, एक डेफिनेट डायरेक्शन में जो मटेरियल रिमूव हो रहा है, जिसे चिप बोलते हैं, वो एक डेफिनेट डायरेक्शन में फ्लो करने लगेगा, मतलब एक डेफिनेट डायरेक्शन में जाने लगेगा। और क्या करेंगे आगे, और क्या करेंगे हम टूल से, जो टूल है उसको और फोर्स लगाते जाएँगे किधर, आगे के डायरेक्शन में। उस चीज, उस फेनोमेना को क्या बोलते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं कि हम इस टूल को क्या दे रहे हैं, फीड दे रहे हैं, है ना। ये जो डायरेक्ट टूल को एक डेफिनेट डायरेक्शन में मोशन जो देना होता है उसे क्या बोलते हैं, फीड मोशन दे रहे हैं, है ना। या इसको हम क्या बोल सकते हैं, कटिंग वेलोसिटी इसी डायरेक्शन में हमारी जा रही है, कटिंग वेलोसिटी हमारी क्या जा रही है, इसी डायरेक्शन में जा रही है। तो अब हमारा स्टडी जो है इस पर फोकस करेगा कि जब हमारा जो चिप जो बाहर निकल रहा है, जो बाहर हमारा चिप निकल रहा है, तो वो क्या-क्या प्रॉपर्टीज गेन कर रहा है, और हमारा जो टूल, हमारा जो वर्कपीस है वो उस पर क्या हो रहा है, कौन-कौन सा फेनोमेनन हो रहा है और कौन-कौन सा चेंजेज हो रहा है, है ना। चलिए देखते हैं यहाँ पे कि ये हमारा जो वर्कपीस है वो बी क्या है, इसका ब्रीथ है, ठीक है। और ये क्या है हमारा जो टी है वो टी क्या है हमारा अनकट चिप थिकनेस है, अनकट चिप थिकनेस।
मतलब मटेरियल का जो ये ये जो थिकनेस है ना, मटेरियल का जो ये जो थिकनेस है, वही क्या हो रहा है, कट होकर कट होकर क्या बन रहा है, चिप बन रहा है। वही कट होकर क्या बन रहा है हमारा, चिप बन रहा है। ये टीसी जो है ये क्या है, यही थिकनेस है, है ये क्या हमारा चिप थिकनेस है, यही क्या हमारा चिप थिकनेस है। तो अब देखिए क्या होता है, जब हमारा जो है मटेरियल, मैंने क्या बोला, यहाँ जब कट करेगा तो हम मटेरियल क्या करेगा, मटेरियल वहाँ से क्या करेगा, फ्लो होना चालू हो जाएगा। फ्लो होने का मतलब क्या है, डिफरेंट डायरेक्शन में जाने लगेगा कट होने के बाद, ठीक है। तो होता क्या है, जब कट हुआ, जब कट हुआ मेटल तो क्या हुआ, वहाँ पे एक प्लास्टिक डिफॉर्मेशन हुआ। जब वहाँ पे मेटल क्या होगा, कट होगा, तो वहाँ पे क्या आएगा, एक कुछ ना कुछ डिफॉर्मेशन आएगा मटेरियल के अंदर, है ना। जिस मटेरियल के अंदर क्या हुआ, एक डिफॉर्मेशन आया, है ना। वो डिफॉर्मेशन कौन सा डिफॉर्मेशन है, तो वो जो डिफॉर्मेशन है हमारा, वो है हमारा प्लास्टिक डिफॉर्मेशन। अब कहोगे सर समझ में नहीं आया ये प्लास्टिक डिफॉर्मेशन क्या होता है। तो आप ऐसा जानते हो कि जब भी, जब भी आप किसी मेटल के अंदर कुछ फोर्स लगाते हो तो उसके अंदर कुछ ना कुछ डिफॉर्मेशन आएगा। अब या तो वो डिफॉर्मेशन हटा दोगे, जब फोर्स को हटाओगे तो वो क्या होगा, वो उस डिफॉर्मेशन को रिगेन कर लेगा या वापस अपने शेप में आ जाएगा या उसी डिफॉर्म फॉर्म में रहेगा, है कि नहीं। जब भी आप मेटल को फोर्स लगाओगे, किसी के किसी चीज के ऊपर फोर्स लगाओगे तो दो ही चीज हो सकता है ना, या तो उसको फोर्स लगाने का उसको छोड़ दो, डिफॉर्म हो गया तो क्या करेगा, वो अपना वो शेप फिर से गेन कर लेगा, या जिस शेप में वो डिफॉर्म हुआ है, डिफॉर्म हो गया है, वो उसी शेप में ही रहेगा। तो यहाँ से दो टर्म निकल के आता है, एक आता है इलास्टिसिटी, एक आती है प्लास्टिसिटी। एक आती है इलास्टिसिटी और एक आती है प्लास्टिसिटी। तो इलास्टिसिटी क्या है कि जब क्या करेगा, अपना शेप को वो रिगेन कर ले, शेप को क्या कर ले, रिगेन कर ले, और ये क्या करे, अपने शेप को रिगेन नहीं करे, है ना। उसके बाद कुछ ना कुछ क्या हो जाए, डिफॉर्म, डिफॉर्मेशन रही, डिफॉर्मेशन क्या कह सकते हैं इसको, परमानेंट डिफॉर्मेशन कह सकते हैं। तो अपना शेप को क्या कर रहा है, रिगेन नहीं कर रहा है। तो ये क्या एक मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है, प्लास्टिसिटी क्या है, एक मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है। उसी प्रकार जो हमारा वर्कपीस है, जो हमारा वर्कपीस है उसमें हम जब कटिंग फोर्स लगा रहे हैं तो क्या हो रहा है, शियर फेल्योर हो रहा है वहाँ पे। किसका शियर फेल्योर हो रहा है, वर्कपीस का शियर फेल्योर हो रहा है। उस शियर फेल्योर के कारण कुछ ना कुछ यहाँ क्या हो रहा है, मटेरियल डिफॉर्म हो रहा है। और मटेरियल डिफॉर्म होने के बाद कैसे, किस तरीके से डिफॉर्म हो रहा है, प्लास्टिकली डिफॉर्म हो रहा है, मतलब परमानेंट डिफॉर्मेशन उसके अंदर हो रहा है, ठीक है ना।
उस वजह से क्या होगा, हमारा जो ये चिप है, हमारा क्या है ये, ये जो चिप है वो क्या आएगा, वो बाहर की तरफ फ्लो होने लगेगा, ठीक है। अब ये, अब ये डिसाइड करते हैं हम लोग कि जब ये चिप जो है ये किस डायरेक्शन में फ्लो होगा। जब भी हम कटिंग करेंगे तो चिप बाहर निकलेगा, तो ऐसा तो है नहीं कि किसी भी डायरेक्शन में चला जाएगा, है ना। तो ये चिप जो है एक डिफिनिट डायरेक्शन के में क्या करता है, वो जाना चाहता है। तो आइए देखते हैं किस डायरेक्शन में जाना चाहता है। तो वो जो शियर डिफॉर्मेशन हो रहा है, the shear deformation takes place in such a direction where it requires less energy. आप सबको मालूम है कि दुनिया में कोई भी फिनोमिनन हो रहा होगा तो कहाँ जाना चाहेगा, वो हमेशा एक स्टेबिलिटी की तरफ जाना चाहेगा, हमेशा एक लेसर एनर्जी की तरफ जाना चाहेगा। तो ये चिप का भी वही चीज होता है। यहाँ पे जो चिप होता है हमारा वो भी एक इस एक, एक फिक्स्ड डायरेक्शन में जाना चाहता है, जहां पे क्या है हमारा जो एनर्जी है उसको सबसे कम हो, वहां पे क्या हो, इस चिप की एनर्जी क्या हो, सबसे कम हो, है ना। तो ये कॉन्सेप्ट जो आता है वो कहां से आता है हमारा, वो आता है मिनिमम एनर्जी प्रिंसिपल से। वो कहां से आता है, मिनिमम एनर्जी प्रिंसिपल से। यहां पे एक और कॉन्सेप्ट है, यहां पे क्या है, एक और कॉन्सेप्ट है कि एक शियर प्लेन का कौन सा कॉन्सेप्ट है, एक शियर प्लेन का, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारा कॉन्सेप्ट है मैकेनिज्म ऑफ मेटल कटिंग में। जो शियर प्लेन है, आप कहोगे सर ये शियर प्लेन कौन सा है, तो ये जो प्लेन है ना, ये, ये जो प्लेन है यहां से यहां तक का, ये जो प्लेन है यहां से यहां तक का, वो क्या कौन सा प्लेन है हमारा, शियर प्लेन है। यहां से समझ में नहीं आ रहा है, कोई बात, यहां से देख लेते हैं तो, है ना। तो कुछ इस प्रकार का ये ऐसा आ रहा है प्लेन, कोई बात नहीं, यहां पर देख, इसको फिर रब करके यहां से देख लेते हैं। ये शियर प्लेन होता क्या है, तो शियर प्लेन जो है वही प्लेन है जिस प्लेन पे हमारा क्या आ रहा है, मिनिमम एनर्जी आ रही है, है ना। उसी प्लेन पे क्या आ रहा है हमारा, मिनिमम एनर्जी आ रही है, ठीक है। तो ये जो प्लेन है, ये प्लेन हमारा क्या है, शियर प्लेन है। ये जो प्लेन है हमारा क्या है, शियर प्लेन है। और ये जो शियर प्लेन है वो हमारा जो फीड मोशन है, फीड डायरेक्शन है या टूल का जो मोशन है उसके साथ क्या कर रहा है, एक एंगल बना रहा है। और इस एंगल को क्या बोलते हैं हम, शियर एंगल। ये जो एंगल है उसे क्या बोलते हैं, शियर एंगल, ठीक है।
और एक और चीज यहाँ पे ध्यान रखना है कि हमारा जो चिप, जो अनकट चिप थिकनेस का जो थिकनेस है और हमारा जो चिप थिकनेस का जो थिकनेस है वो दोनों क्या है, बराबर नहीं है। दोनों बराबर होता है, दोनों में क्या लिखते हैं, टीटी लिखते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। हमारे जो चिप थिकनेस है उसका साइज क्या है, थोड़ा सा बड़ा है। तो ये जो चिप थिकनेस का जो है ना, ये जो चिप थिकनेस है, ये चिप थिकनेस है उसका साइज क्या है, इससे बड़ा है। तो ये ऐसा होता क्यों है? ये होता इसलिए है क्योंकि हमारा जब चिप, हमारा जब चिप, चिप क्या है, पहले चिप ये था नहीं, पहले क्या था, वर्कपीस में, वर्कपीस का ही पार्ट था। तो उस दौरान क्या होता है, वहां पे मॉलिक्यूलर फोर्सेज काफी ज्यादा होते हैं, तो उसको क्या करते हैं, उसको, उसको क्या करते हैं, पकड़ के रखते हैं, काफी ज्यादा होल्ड करके रखते हैं। चारों तरफ से क्या होता है, ये स्ट्रेस में होता है। लेकिन जैसे ही इसको क्या करते हैं, कट करते हैं, उससे क्या होता है, एनर्जी रिलीज हो जाती है। जो उसका जो पकड़ के रखा होता है वो एनर्जी उससे क्या होती है, रिलीज हो जाती है। उसके मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, थोड़े से फ्री हो जाते हैं, खुल जाते हैं। तो जो स्ट्रेस जो यहाँ से कम होता है, यहाँ पर क्या होता है, स्ट्रेस कम होता है, एनर्जी उसकी थोड़ी सी कम हो जाती है, तो क्या करती है, वो हल्का सा रिलैक्स होना चाहता है। तो मॉलिक्यूल्स क्या होता है, हल्का से रिलैक्स होने में वो हल्के से उसकी क्या होती है, थिकनेस क्या होती है, बढ़ जाती है। इसीलिए कहते हैं जो चिप थिकनेस जो होता है वो ज़्यादा होता है अनकट चिप थिकनेस से। ठीक है, यहाँ तक। चलिए इसको जो है हम लोग, ये तो एक बोर्ड पे एक पिक्चर, ठीक है, यहाँ पे एक आपका एक पिक्चर है, यहाँ तक चीजों को समझ पा रहे हो। इसको हम लोग प्रैक्टिकल वे में भी देखते हैं, ठीक है, कि जैसे मान लिया ये, मान लिया ये हमारा क्या है, एक वर्कपीस है, ठीक है, ये क्या है हमारा एक वर्कपीस है, जिसे हम क्या कर रहे हैं, एक कटिंग टूल की मदद से उसे क्या करेंगे, कट करते हैं। तो मान लिया जब वर्कपीस है, ये हमारा कटिंग टूल है, और इसके ऊपर फोर्स कंप्रेशन आएगा सरफेस के ऊपर, क्या करेगा, एक सीयर, क्या करेगा, सीयर, उस सीयर फेल्योर की वजह से क्या आएगा, मटेरियल जो है वो क्या करेगा, एक प्लास्टिक डिफॉर्मेशन देगा। और जैसे जैसे हम कट करते जाएंगे वो मटेरियल क्या होगा, एक डिफरेंट डायरेक्शन में फ्लो करेगा। किस डायरेक्शन में फ्लो करेगा, मिनिमम एनर्जी, मिनिमम एनर्जी जहां पे होगा उसी डायरेक्शन। और आप ये देख रहे हो कि ये चिप जो, ये जो बाहर, ये जो बाहर क्या होता है, निकल रही है, मैंने इसमें क्या किया, फोर्स लगा रहा हूं, और क्या हो रहा है, ये मटेरियल जो है फ्लो कर रहा है एक डिफिनिट डायरेक्शन में। ये जो बाहर निकल रहा है यही क्या है हमारा, ये क्या है हमारा, यही चिप है, है कि नहीं। और आप देख रहे हो कि चिप क्या हो रहा है, एक डिफरेंट डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है। और यहां से दो तीन एंगल समझ लेते हैं, ठीक है। तो ये जो होता है, ये टूल है, ये टूल जो है आप देख रहे हो इस तरीके से आप देख लो, है ना, कि ये जो टूल है हमारा वो क्या कर रहा है, एक परपेंडिकुलर सरफेस के ऊपर परपेंडिकुलर इस सरफेस के ये जो हमारा, ये जो हमारा टूल है वो क्या कर रहा है, इस सरफेस के परपेंडिकुलर, मतलब वर्कपीस के सरफेस के परपेंडिकुलर एक क्या कर रहा है, एक एंगल बना रहा है। एक क्या कर रहा है, एंगल बना रहा है। वो जो एंगल होता है उसे क्या बोल देते हैं हम लोग, उसे बोल देते हैं रेक एंगल। ये जो अल्फा है, ये अल्फा क्या है हमारा, ये अल्फा क्या है हमारा, रेक एंगल। समझ में आ रहा है आप लोग को? यही जो, ये जो, ये जो हमारा क्या है, ये हमारा क्या है, वर्कपीस का है। वर्कपीस का मतलब ये जो वर्कपीस है, वर्कपीस के क्या है, परपेंडिकुलर, और क्या है हमारा जो टूल का जो सरफेस है, टूल का जो सरफेस है वो क्या एक एंगल बना रहा होता है, उसी क्या बोल देते हैं हम लोग, उसे बोलते हैं रेक एंगल। और एक चीज और आप देख रहे होगे, यहाँ पे क्या एक थीटा है, ये जो थीटा है ना आपका, ये जो थीटा है वो क्या कर रहा है, एक क्लियरेंस दे रहा है वर्कपीस, वर्कपीस में, वर्कपीस में और टूल के बीच का वो क्लियरेंस, ये जो क्लियरेंस दे रहा है आपका, ये जो क्या है आपका क्लियरेंस है। आपको ये जो क्लियरेंस है वो आपको बहुत ज्यादा दिख रहा होगा, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, हमने बहुत ही थिन टूल लिया है, ये टूल का कुछ ना कुछ थिकनेस होगा, तो यहाँ पे क्या आएगा, एक क्लियरेंस आएगा। वो क्लियरेंस को क्या बोलते हैं हम लोग, क्लियरेंस एंगल बोल देते हैं। उसे क्या बोलते हैं, क्लियरेंस एंगल। ये क्लियरेंस एंगल देना क्यों जरूरी है, नहीं देंगे तो हमारा क्या हो रहा है, मटेरियल हम क्या कर रहे हैं, कट कर रहे हैं। एक मटेरियल क्या कर रहे हैं हम, कट कर रहे हैं। तो जो मटेरियल कट करने के बाद यहाँ एक सरफेस तो स्मूथ आएगा, लेकिन अगर हम क्लियरेंस नहीं देंगे तो ये टूल क्या करेगा, इस सर्फ जो मशीन सरफेस है उसके साथ क्या करेगा, उसके साथ रब करेगा, और जो रब करेगा तो सरफेस को क्या करेगा, खराब कर देगा। तो हम तो ऐसा नहीं चाहते हैं, तो हम इसलिए क्या करते हैं, वहां पे एक थोड़ा सा गैप रखते हैं, उसी गैप को क्या बोल देते हैं, क्लियरेंस एंगल। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, ये जो एंगल होता है, ये मैंने बताया कि ये क्या है हमारा शियर प्लेन है, है ना। शियर प्लेन क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सारा जो, सारा जो फंक्शनिंग हो रहा है, सारा जो मैकेनिज्म हो रहा है वो कहाँ हो रहा है, एक शियर प्लेन पे ही हो रहा है, एक शियर ही प्लेन पे हो रहा है। ठीक है, तो शियर प्लेन के सा-, जो शियर प्लेन है वो फीड मोशन के साथ एंगल बनाता है, उसे क्या बोल देते हैं हम लोग, शियर एंगल बोल देते हैं। तो यहाँ जो फाई है हमारा वो क्या है हमारा, एक शियर एंगल है। आगे जब हम आगे स्टडी करेंगे तो मैं बताऊंगा कि एक रिलेशन होता है हमारा शियर एंगल और ये रेक एंगल के बीच। आप कहोगे सर रेक एंगल बताने की जरूरत क्यों पड़ी, ठीक है, फिर से देखते हैं, आइए देखिए यहाँ पे ये जो, ये जो रेक एंगल है ना, रेक एंगल जितना ज्यादा होगा, ये जो रेक एंगल है वो जितना ज्यादा होगा, है कि नहीं? तो वो क्या होगा, हमारा जो हमारा जो कटिंग है ना उतना ही आसान हो जाएगा। कटिंग कितना होगा, उतना ही आसान हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर हम रेक एंगल बहुत ज्यादा दे देंगे तो हमारा टूल क्या हो जाएगा, कमजोर हो जाएगा। टूल क्या हो जाएगा, कमजोर हो जाएगा। इसी वजह से क्या होता है, रेक एंगल को एक ऑप्टिमम लेते हैं। जनरली जो है उसका 10 डिग्री, 8 टू 10 डिग्री लेते हैं रेक एंगल को, ठीक है। रेक एंगल से क्या है, हमारा कटिंग क्या होता है, आसान हो जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पे कटिंग क्यों आसान हो रहा है। ये हमारा वर्क पीस टूल है, ठीक है, मैंने यहाँ पे कट किया। आपको नहीं लगता कि अगर मैं इतना मैं, मैं इसको क्या करूँ, अगर रेक एंगल को कम कर रहा हूँ, ठीक है, रेक एंगल को कम कर रहा हूँ, तो रेक एंगल होता क्या है कि ये हमारा क्या है, टूल है, ये इसके बीच का एंगल रेक एंगल है। रेक एंगल कम करने का मतलब क्या है, इसको और ज्यादा खड़ा करना, मतलब और ज्यादा क्या करना है इसको, इसका स्लोप को बढ़ा देना इस टूल का। तो उसके बाद जब कट करने जाएँगे, उसके बाद जब कट करने जाएँगे तो बहुत मुश्किल आएगी। लेकिन इसको रेक एंगल को हम बढ़ा दे रहे हैं बहुत ज्यादा, यहाँ तक हम रेक एंगल कर दिए, है ना। तो अब, अब इसके बाद कटिंग करना क्या होगा, आसान होगा। क्यों? क्योंकि आज कटिंग हो रही है वो शियरिंग से ही हो रही है, तो क्या होगा, यहाँ से कटिंग करना बहुत ही आसान हो जाएगा। लेकिन उसके बाद क्या होगा, जो टूल का थिकनेस है वो क्या हो जाएगा, बहुत कम हो जाएगा। अगर ज़्यादा एक एंगल बढ़ा देंगे तो वो भी नहीं चाहिए हमें, टूल का स्ट्रेंथ भी तो चाहिए कटिंग करने के लिए, ठीक है। तो हम क्या रखते हैं, रेक एंगल के ऑप्टिमम लेते हैं। ऑप्टिमम कितना लेते हैं, एट टू टेन डिग्री, ठीक है। तो ये आपका क्या है, एक डिस्कशन है मैकेनिज्म ऑफ कटिंग का। और चूँकि यहाँ पे क्या है, जो कटिंग ऑपरेशन, जो कटिंग हो रही है, जो हम लोग जो मैकेनिज्म पढ़े हैं वो हम लोग क्या देखें, एक ऑर्थो, ऑर्थोगोनल मतलब देखें। ऑर्थोगोनल का मतलब, मतलब क्या है कि ये, ये जो टूल का जो मोशन है वो इसके ब्रीथ के परपेंडिकुलर आ रहा है। तो हम लोग ऐसा क्यों देखें, चीज़ों को आसान करने के लिए हम जो स्टडी किए हैं वो कैसा किए हैं, ऑर्थोगोनल स्टडी किए हैं। आप इसको क्या बोल सकते हो, इसको ये जो ऑर्थोगोनल, आप इसको एक आइडियल केस ही बोल सकते हो कि हमारा क्या एक आइडियल केस है, है ना। ऑर्थोगोनल क्या हमारा एक आइडियल केस होता है, ठीक है। इसके अलावा एक दो एक दो तीन चीजें जो है वो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, है ना। जैसे मैंने बोला कि एक रिलेशन होता है, ठीक है ना, तो एक रिलेशन एक चिप और चिप और अनकट चिप थिकनेस का, एक चिप थिकनेस है और जो अनकट चिप थिकनेस है, दोनों के बीच एक रिलेशन होता है, ठीक है। उसे क्या बोलते हैं, चिप थिकनेस रेशियो।
हमारा क्या, क्या होता है, चिप थिकनेस रेशियो। ये चिप थिकनेस रेशियो होता है क्या है, uncut chip, uncut chip by chip thickness, uncut chip thickness by chip thickness, इसी को क्या बोलते हैं, चिप थिकनेस रेशियो। आपको नहीं लगता है कि चिप थिकनेस ज़्यादा है अनकट चिप थिकनेस से, तो इसकी वैल्यू जो होगी हमेशा हमेशा ही हमेशा लेस देन वन होगी, है कि नहीं? हमेशा हमेशा क्या होगी, लेस देन वन होगी। यहाँ पे क्या है आपका एक सीयर, सीयर है, सीयर एंगल है। मैंने क्या बोला, ये जो सीयर एंगल है इसका एक रिलेशन होता है किसके साथ, रेक एंगल के साथ। किसके साथ, एक रेक एंगल के साथ। वो रिलेशन देख लेते हैं। वो होता है tan phi equal to alpha R sine alpha. R क्या है, जो चिप थिकनेस रेशियो है उसे हम लोग किससे डिनोट करते हैं, आर से डिनोट करते हैं। यहाँ पे एक और रिलेशन होता है आर बराबर, तो इस रिलेशन से हमें क्या मालूम चल रहा है, इस रिलेशन से मालूम चल रहा है कि जैसे जैसे हम अल्फा को बढ़ाएँगे, जैसे जैसे अल्फा को बढ़ाएँगे हमारा क्या होगा, फाई, वो क्या होगा, जो हमारा सीयर एंगल है वो भी क्या होगा, बढ़ता चला जाएगा। जब सीयर एंगल बढ़ेगा, जब सीयर एंगल बढ़ेगा तो हमारा जो क्रॉस, जो सीयर एरिया है, जो सीयर एरिया है वो क्या हो जाएगा, कम होता चला जाएगा, है कि नहीं। जैसे ऐसे देख लो आप, अगर हम अल्फा को बढ़ाएँगे, अल्फा को क्या कर रहे हैं, बढ़ा कर रहे हैं, तो हमारा फाई भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। आप देख सकते हो, अल्फा को बढ़ाओ, अल्फा को बढ़ाया, नीचे में अल्फा को बढ़ाया तो ये वैल्यू कम हो गया, तो ओवरऑल वैल्यू क्या हो गया, है ना। तो कहने का मतलब क्या है कि अल्फा बढ़ाने से क्या होता है, हमारा फाई बढ़ता है। और चूँकि अल्फा बढ़ाने से फाई बढ़ेगा तो आपको नहीं लग रहा है कि जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है, जो, जो आपका सीयर एरिया है वो क्या हो रहा है, आपका कम हो रहा है, ठीक है। आप एक और चीज देख सकते हो कि जो फोर्स होता है आपका, जो सीयर फोर्स होता है वो क्या होता है, वो पे क्या होगा, सीयर स्ट्रेस, वहां पे क्या होगा, shear stress multiplying हमारा जो शियर फोर्स होगा वो क्या होगा, shear stress multiplying shear area. तो यहाँ से क्या निकला कि शियर एरिया कम होगा तो शियर फोर्स कम होगा, और जो शियर फोर्स है, अगर शियर फोर्स कम होगा, अगर शियर फोर्स कम होगा यानी हमें कम फोर्स लगाना है तो उससे क्या होगा, कटिंग फोर्स भी कम होगा। जब शियर फोर्स कम होगा तो यहाँ से क्या हम क्या मिला कि शियर फोर्स कम होगा तो हमारा क्या होगा, कटिंग फोर्स भी कम होगा। जब हमारा कटिंग फोर्स कम हो रहा है तो मैंने वही चीज़ बोला था कि जैसे जैसे हम जैसे जैसे रेक एंगल को बढ़ाएँगे, जैसे जैसे हम लोग रेक एंगल को बढ़ाएँगे तो हमारा क्या होता है, हमारा जो कटिंग है वो आसान होता है। कटिंग आसान होने का मतलब क्या है, हमारा जो कटिंग फोर्स लग रहा है, जो हमारा कटिंग फोर्स लग रहा है, जो हमारा कटिंग फोर्स लग रहा है वो क्या लग रहा है, वो कम लग रहा है, है कि नहीं। इसके अलावा एक और चीज देखते हैं हम, वो होता है शियर स्ट्रेन। ठीक है, देखते हैं शियर स्ट्रेन क्या होता है। वो ऐसे देख सकते हैं कि मान लिया जाए ये एक सरफेस है, ठीक है, A B B dash C and D, ठीक है। तो जो शियर स्ट्रेन होता है वो होता है B B dash by A B, ठीक है। ये B B dash by A B, आप इसको कह सकते हो कि अगर ये गामा एंगल, मान लीजिए गामा एंगल आ रहा है तो हमारा जो ट-, ये टेन गामा के बराबर हो गया, है कि नहीं। और टेन गामा लगभग किसके बराबर होता है, अगर बहुत ही तो एंगल क्या होता है, बहुत ही छोटा होता है, तो ये साइन गामा के बराबर है, है कि नहीं। साइन गामा जो है, चूंकि एंगल बहुत छोटा है, आपको मालूम है कि अगर साइन थीटा का वैल्यू बहुत कम होता है, क्या होता है, बहुत ज़्यादा कम हो, तो किसके बराबर हो जाता है, वो थीटा के बराबर हो जाता है। तो कह सकते हैं यहाँ से कि ये किसके बराबर है, गामा के बराबर है। तो वही है शियर स्ट्रेन जो होता है वो क्या होता है, B B dash by A B, ठीक है। इसका एक और फॉर्मूला भी होता है, वो क्या होता है, plus tan phi minus alpha, cot phi by cot phi plus tan phi minus alpha. ये क्या होता है, शियर स्ट्रेन होता है, ठीक है। तो आपका जो मैकेनिज्म था, mechanism of cutting, mechanism of जो कटिंग है उसमें हम तो अभी तक क्या किया, जो भी डिस्कशन किया है वो लगभग क्या है, वो टोटल एक बेसिक डिस्कशन है, ठीक है। तो आशा है आपको समझ में आया होगा यहाँ तक, ठीक है। तो आगे के जो लेक्चर्स है उसमें हम लोग देखेंगे ऑर्थोगोनल Cutting और ऑब्लिक Cutting के बारे में। जैसे कि मैंने बोल दिया कि ये क्या है, एक आइडियल Cutting है, तो कुछ ना कुछ एक प्रैक्टिकल Cutting भी तो हो रहा होगा, उस Cutting को क्या बोलते हैं हम लोग, ऑब्लिक Cutting बोलते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर है उसमें हम देखेंगे ऑर्थोगोनल Cutting और ऑब्लिक Cutting का डिफरेंस। हमारा जो एक ऑर्थोगोनल Cutting है वो एक आइडियल Cutting है। जो, जब हमें स्टडी करनी होती है मशीनिंग की, वर्कपीस जो हमारा कट हो रहा होता है कटिंग टूल से, और जब उसको हम एनालाइज कर रहे होते हैं, उसका जब कटिंग फोर्सेज को एनालाइज कर रहे होते हैं, उसके वेलोसिटीज को एनालाइज कर रहे होते हैं, उसका जो एक मैकेनिज्म को एनालाइज करते हैं, तो उससे हम कंसीडर क्या करते हैं, उसमें हम लोग कंसीडर करते हैं ऑर्थोगोनल Cutting को। लेकिन जो रियल प्रैक्टिस होती है, जो रियल लाइफ होती है, जो रियल एप्लीकेशंस होती है मशीनिंग की, वहाँ पे क्या होती है, ऑब्लिक Cutting होती है, ठीक है। फिर भी देखते हैं कि क्या-क्या हमें ऑर्थोगोनल Cutting में ऐसे मतलब कौन-कौन से ऐसे प्रोसेसेज होते हैं, क्या-, कौन सा ऐसा Cutting का एक मेथड होता है जो होने के बाद हम ये डिसाइड करेंगे कि हाँ ये जो Cutting है वो क्या है, हमारा ऑर्थोगोनल Cutting है। इसे एक प्रैक्टिकल रूप में हम लोग समझते हैं एक एग्जाम्पल को लेकर कि जैसे मान लिया हमारा क्या एक वर्कपीस है, ये क्या हमारा एक वर्कपीस है, और इसे क्या करना है, हमें एक कटिंग टूल की मदद से कट करना है, एक कटिंग टूल की मदद से कट करना है। तो जो हम Cutting कर रहे होंगे तो हम कब इसे ऑर्थोगोनल Cutting बोलेंगे, तो जब हमारा ये जो कटिंग टूल है, ये कटिंग टूल का क्या एक डायरेक्शन होगा, हम इस डायरेक्शन में क्या कर रहे हैं, इस कटिंग टूल को कट कर रहे हैं, और ये कटिंग टूल का डायरेक्शन जो है अगर परपेंडिकुलर आ जाए इस वृत्त का, ये मैं क्या रहा है कटिंग वृत्त है, इसी वृत्त से में क्या हो रहा है, कट हो रहा है। तो, तो जो हमारा जो कटिंग टूल है, कटिंग टूल का जो मोशन है, इस मोशन के अगर परपेंडिकुलर है हमारा कटिंग वृत्त, तो उस, उस तरह के Cutting को हम क्या बोलेंगे, उस तरह के Cutting को हम लोग बोलेंगे ऑर्थोगोनल Cutting. जैसे आप देख रहे हो कि ये है हमारा, ये हमारा क्या है, कटिंग टूल है, और क्या हो रहा है, और इसका जो मोशन है वो इस वृत्त के परपेंडिकुलर जाके कट हो रहा है। इस तरह के Cutting को हम क्या बोलेंगे, ऑब्लिक Cutting, सॉरी इस तरह के इस तरह के Cutting क्या बोलेंगे, ऑर्थोगोनल Cutting. तो फिर हमारा एक ऑब्लिक Cutting क्या होता है, तो जब हमारा, जब हम Cutting कर रहे होंगे, जब हम Cutting करेंगे और जो हमारा जो Cutting, जो Cutting डायरेक्शन है, जो फिट दिए हुए हम इस टूल को, उससे क्या हो, हमारा जो Cutting, जो हमारा कटिंग वृत्त हो वो कैसा बनाए, वो लेस देन 90 डिग्री एंगल बनाए। तो वो कैसा हो, जब लेस देन 90, जैसे ये हमारा क्या है, इसी डायरेक्शन में कट कर रहे हैं, लेकिन वृत्त हमारा क्या है, हल्का सा मैंने टिल्ट कर लिया। तो अब इस डायरेक्शन में जो Cutting करेंगे, जब इस डायरेक्शन में जाकर हम Cutting कर रहे होंगे, जब इस डायरेक्शन में जाकर Cutting कर रहे होंगे, तो हमारा जो Cutting होगा वो कैसा होगा, वो, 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 वो जो कटिंग होगा वो कैसा होगा हमारा, ऑब्लिक कटिंग होगा। समझ आ गया? जब विड्थ हमारा क्या हो 90 डिग्री हो, मोशन ऑफ हमारा तो मोशन तो इसी डायरेक्शन में था, लेकिन हमारा विड्थ जो है टूल का वो कैसा हो, लेस देन 90 हो, तो उस केस में हम लोग क्या बोलेंगे, ऑब्लिक कटिंग बोलेंगे। ठीक है, इसके अलावा और देखते हैं और क्या क्या हो। इसके अलावा एक और चीज है कि जो हमारा कटिंग एज जो है ना, जो कटिंग एज है वो विड्थ ऑफ वर्कपीस का क्लियर करना चाहिए। इसका क्या, क्या मतलब है कि जो हमारा कटिंग एज है टूल का, जो हमारा टूल का जो कटिंग एज है, ये जो कटिंग एज है, जो वर्कपीस का जो ये जो विड्थ है उसे क्या करना चाहिए, क्लियर करना चाहिए। आप देख रहे हो इसका जो कटिंग एज है वो कटिंग जो, जो, जो cutting edge of the tool है, जो हमारा वर्कपीस का जो विड्थ है उसे क्या कर रहा है, क्लियर कर रहा है। ये भी एक, ये भी साथ ही साथ होना चाहिए। जब ऐसा हो रहा हो तभी हम क्या बोलेंगे, उस, उस तरह के कटिंग को ऑर्थोगोनल कटिंग बोलेंगे। लेकिन जब हमारा ऑब्लिक कटिंग हो तो ऐसा कोई जरूरी नहीं है, है ना। मान लिया, मान लिया जाए हमारा क्या है, कटिंग टूल है, ये हमारा क्या है, वर्कपीस है, जब कट कर रहे हो तो इसका जो विड्थ है वो हमारे वर्कपीस के विड्थ से क्या है, कम है। इसके जो ये क्या है, ये कैसा हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा ऑब्लिक कटिंग। लेकिन ऑब्लिक कटिंग ये भी हो सकता है, है ना, कि विड्थ ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन जो हमारा ऑर्थोगोनल कटिंग है उसमें क्या होना चाहिए, उसमें कंपलसरी जो है हमारा जो कटिंग एज है वो विड्थ ऑफ वर्क पीस को क्लियर करना चाहिए, ठीक है। ये क्या हुआ, एक दूसरी डिफरेंस, एक हमारा क्या है, सेकंड डिफरेंस हो गया। एक और है हमारा कि जो chip coil in the chip coil moves in the spiral fashion perpendicular to the cutting edge. ये एक बहुत बड़ी डिमेरिट होती है ऑर्थोगोनल कटिंग की। क्या डिमेरिट होती है कि जो हमारा, जो हमारा जो मान लिया जाए जो हम कटिंग कर रहे हैं तो जो चिप का जो फ्लो है ना वो क्या होगा, हमेशा परपेंडिकुलर होगा। किसके परपेंडिकुलर है हमारा, कटिंग एज का। तो ये जो कटिंग एज जो है, इस जो कटिंग एज है, ये कटिंग एज है हमेशा क्या होगा, उसके परपेंडिकुलर ही फ्लो होता है हमारा चिप। तो उससे क्या होगा, तो सारा का सारा चिप जो है उस कहाँ पे आ जाएगा, हमारे टूल के सरफेस के ऊपर आ जाता है। और चूंकि जो कटिंग प्रोसेस के दौरान बहुत ज़्यादा हीट जनरेट होता है, और हीट कौन कैरी करता है, सारा चिप कैरी करता है। उससे क्या होगा, हमारा जो टूल है, हमारा जो टूल है, टूल का जो रेक सरफेस है वो क्या होगा हमारा, वो डिग्रेड कर जाएगा, उसकी क्वालिटी क्या हो जाएगी, खराब हो जाएगी। तो वहाँ क्या होगा, टूल का लाइफ कम हो जाएगा। तो हम कभी नहीं चाहते हैं कि जो चिप हो हमारा क्या हो, कट होने के बाद हमारे टूल के रेक सरफेस के ऊपर आए। हम क्या चाहेंगे, जब कट होने के बाद वो जो चिप है वो क्या हो, बाहर जाए, टूल के ऊपर ना आए, वर्कपीस के ऊपर भी नहीं आए और टूल के ऊपर भी नहीं आए, कहीं किसी और डायरेक्शन में चला जाए।
ठीक है, तो वो, वो, वो कहाँ पास, वो कहाँ पॉसिबल है? वो पॉसिबल है हमारा ऑब्लिक कटिंग में। ऑब्लिक कटिंग में क्या होगा? Chip coil in the spiral fashion move away from the cutting edge, यही तो हमें चाहिए। ठीक है, इसके लिए एक और डिफरेंस देख लेते हैं कि और क्या डिफरेंस होता है। मैंने ये बताया कि टूल लाइफ हमारा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो टूल लाइफ क्यों कम हो जाएगा ये हमने देखा अभी। वो, वो सारा चिप कहाँ जाता है, टूल के सरफेस पे आ जाएगा, उससे क्या होगा, टूल की लाइफ ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑब्लिक कटिंग में वो जो है इस वो क्या, जो चिप कॉइल्स जो है हमारे वो कहाँ जा रहे हैं, away from the cutting edge. जब away from the cutting edge जाएँगे तो ऑटोमेटिकली हमारा टूल का क्या होगा, लाइफ इंप्रूव कर जाएगा। एक और चीज़ है कि जो हमें ऑब्जेक्ट, जो हमें वर्क पीस मिलता है ना, वो ऑर्थोगोनल कटिंग में वो कैसा हमें मिलेगा, रफ मिलेगा। ऑर्थोगोनल कटिंग के अंदर जो हमारा वर्क पीस मिलेगा वो कैसा मिलेगा, रफ मिलेगा। लेकिन वही जो ऑब्लिक कटिंग करेंगे उस दौरान जो हमारा जो कैसा मिलेगा, स्मूथ सरफेस फिनिश मिलेगा। जो हम वर्क पीस जो है, ये जो वर्क पीस है इसका जब हम कटिंग कर रहे होते हैं तो इसको कटिंग करने के बाद जो हमारे सरफेस बचता है वो कैसा होना चाहिए, हम तो चाहेंगे कि वो कैसा हो, स्मूथ हो। वो हमें, लेकिन वो मिलेगा कहाँ पे, वो हमें ऑब्लिक कटिंग मिलेगा। लेकिन ऑर्थोगोनल कटिंग में क्या होगा, ऑर्थोगोनल कटिंग में जो हमारा सरफेस मिलेगा वर्क पीस का, मशीन होने के बाद वो कैसा मिलता है, हमारा रफ सरफेस मिलता है। ठीक है, एक और डिफरेंस क्या है कि जो, जो चिप थिकनेस है वो ऑर्थोगोनल कटिंग में वो क्या होता है, मैक्स मिडिल में क्या होता है, मैक्सिमम हो जाएगा। मतलब जो चिप जो निकलता है, कहने का मतलब ये जो हमारा वर्कपीस है और ये जो चिप निकल रहा है, ये हमारा क्या रहा है, वर्कपीस है, चिप निकल रहा है, इसमें जो थिकनेस जो है ना वो मिडिल में मैक्सिमम थिकनेस होता है। किस केस में, हमारे ऑर्थोगोनल में। ये जो चिप है तो क्या होगा, इसका जो मिडिल का पोर्शन होगा, उसमें जो मिडिल का पोर्शन होगा उसमें क्या होगा, थिकनेस मैक्सिमम रहेगा। ठीक है, ऑर्थोगोनल कटिंग में। लेकिन ऑब्लिक कटिंग में क्या होगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि हमारे जो मिडिल में जो है ना वो चिप का थिकनेस मैक्सिमम हो। ठीक है, अब यहाँ तक एक और चीज देख, एक और डिफरेंस देखते हैं, वो क्या है हमारा कि हमारा जो ऑर्थोगोनल कटिंग है वो कैसा होता है, ऑर्थोगोनल कटिंग हमारा कैसा होगा, डायमेंशनल इन नेचर होगा। और हमारा ऑब्लिक कटिंग कैसा होगा, थ्री डायमेंशनल इन नेचर होगा। आप यहां से भी देख सकते हो, हम जब हम क्या कर रहे हैं, कटिंग कर रहे हैं, जब वर्कपीस की कटिंग कर रहे हैं तो हमारे चिप का फ्लो क्या हो रहा है, आप देख रहे हो एक, एक प्लेन में फ्लो कर रहा है, एक वर्क, एक टूल के एक प्लेन में फ्लो कर रहा है, है ना। जबकि जब ऑब्लिक कटिंग होगा तो यही चिप जो है वो टूल के फेस पर ना फ्लो करके वो कहाँ जाएगा, वो कहीं बाहर फ्लो कर रहा होगा। इस वजह, तो इसी वजह से क्या होता है कि हम लोग ऑब्लिक कटिंग को बोलते हैं कि वो एक थ्री डायमेंशनल इन नेचर है, और ऑर्थोगोनल कटिंग जो होता है वो क्या होता है हमारा टू डायमेंशनल इन नेचर होता है। इस चीज़ का एक हम अदर एग्जाम्पल्स में देख सकते हैं, एक फिगर देख सकते हैं कि मान लिया एक सिलेंडर है हमारा, ठीक है ना। तो इस सिलेंडर का क्या है कि हमको क्या कर रहे हैं, इसका सिलेंडर का जो डायमीटर है हम कट कर कर उसके डायमीटर को क्या कर रहे हैं, कम कर रहे हैं। ये एक मशीनिंग प्रोसेस है। तो उस दौरान एक टूल जो मैंने लिया वो कैसा लिया, ऑर्थोगोनल टूल ये लिया। कौन सा ऑर्थोगोनल टूल कैसे है ये तो पता नहीं चलेगा ऑर्थोगोनल टूल है। तो आप देख सकते हो कि ये जो कटिंग एज है, इसका जो कटिंग एज है, है ना, जो कटिंग एज है वो क्या है, वो परपेंडिकुलर है इस डायरेक्शन में। जब ये क्या हो रहा होगा, ये जो ऑब्जेक्ट, ये जो हमारा ये ऑब्जेक्ट है, जो जो हमारा वर्क पीस है वो क्या होगा, रोटेट कर रहा होगा। और यहाँ पे हम क्या लाएँगे, यहाँ पे क्या लाएँगे, एक टूल लाएँगे, और उस टूल से क्या होगा, वो कटिंग हो रहा होगा। जब ये कटिंग हो रहा है तो हम देख रहे हैं टूल को तो हम क्या रख रहे हैं, यहीं पर रख रहे हैं, ऑब्जेक्ट घूम रहा है, कटिंग हो रहा है, लेकिन हमें क्या करना है, कटिंग यहाँ से लेके यहाँ तक करना है। तो टूल को क्या करेंगे, एक फीड मोशन देंगे, है ना, कट कर दो ऐसे ऐसे यहाँ तक क्या आएगा, लास्ट तक आएगा, ये एक फीड मोशन देंगे तो है ना। तो जो फीड मोशन दे रहे हैं, जो फीड मोशन दे रहे हैं टूल को, उसका क्या आ रहा है, परपेंडिकुलर। फीड मोशन का क्या आ रहा है, फीड मोशन का परपेंडिकुलर आ रहा है हमारा विड्थ ऑफ द टूल, है ना, width of the cutting edge. हमारा कटिंग एज क्या है, ये पूरा पूरा टूल है, लेकिन कटिंग एज क्या है हमारा, ये जो है ये हमारा क्या है, कटिंग एज है। तो कटिंग एज के परपेंडिकुलर हमारा फीड डायरेक्शन है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोल देंगे, इसे बोल देंगे हम लोग ऑर्थोगोनल कटिंग। वहीं जब आप इस, जब आप एक, एक और देखोगे एग्जाम्पल सिलेंडर का, ठीक है, तो वहां भी क्या हो रहा है, वहां भी कटिंग हो रहा है। यहाँ भी हम क्या लिए हैं, यहाँ पे हमें क्या है, ये हमारा टूल है, है ना, ये क्या हमारा टूल है। और इस टूल में आप देख सकते हो कि जो कटिंग एज है वो कटिंग एज क्या है, एक, एक कटिंग एज जो है वो हमारा एक एक्यूट एंगल बना रहा है। क्या बना रहा है, एक एक्यूट एंगल बना रहा है। एक्यूट एंगल का मतलब क्या है, एक एंगल लेस देन 90 बना रहा है, किसके साथ, फीड मोशन ऑफ टूल के साथ।
ये जो हमारा फीड मोशन दे रहे हैं टूल को, उसके साथ क्या बना रहा है, एक एक्यूट एंगल बना रहा है। तो ये जो ये जो एग्जाम्पल है हमारा, वो किसका एग्जाम्पल है हमारा, ऑब्लिक कटिंग का। तो आशा आपको समझ में आ गया अभी तक कि क्या क्या डिफरेंसेज है हमारे ऑर्थोगोनल कटिंग और ऑब्लिक कटिंग का। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.